Good evening and welcome to NCERT zone. Speedy के हिंदी प्लस इंग्लिश दोनों करंट अफेयर्स को हम डिस्कस कर रहे हैं। एनुअल करंट अफेयर्स हिंदी में बोले तो Varshikank और इंग्लिश वाले एनुअल करंट अफेयर्स दोनों को हम डिस्कस कर रहे हैं। इंग्लिश को हम सुबह और शाम दोनों टाइम कर रहे हैं जल्दी कवर करने के लिए, क्योंकि कुछ एग्जाम्स काफ़ी जल्दी आ सकते हैं और कुछ एग्जाम में अभी थोड़ा सा टाइम है तो तब तक हम कवर कर लेंगे। जैसे bpsc वगैरह के लिए टाइम है अभी, और एनटीपीसी अगर पहले भी हो जाए तो कोई दिक्कत नहीं है, उससे पहले हम कवर कर लेंगे इसको। ओके, तो हिंदी वाले, अ, एपिसोड में हम बात करेंगे अभी sanyukt sainya abhyas की, ठीक है। जो combined military exercises होते हैं 2019 से 2021 के बीच में जितने भी मिलिट्री एक्सरसाइजेज हुए हैं हम उनकी बात करने वाले हैं अभी। तो एक एक करके चलिए बात करते हैं। बात करने से पहले एक ज़रूरी इन्फॉर्मेशन आप सबके लिए, अपकमिंग bpsc प्लस सीडीपीओ एग्जाम के लिए हमारा कंबाइंड कोर्स लॉन्च हो गया है। फर्स्ट फेब से पहले अगर आप इसको अवेल करते हैं तो 1199 में ये कोर्स आपको मिल रहा है और आफ्टर फर्स्ट फेब 1999 में ये कोर्स आपको मिलेगा। तो जल्दी करिए और इसको इसमें एनरोल करिए। काफ़ी स्टूडेंट्स ऑलरेडी एनरोल हो चुके हैं, अ, तो आप भी वेट मत करिए और जल्दी से करिए, ठीक है। 1 फरवरी से हम इसको शुरू कर देंगे काफ़ी तेज़ गति से, क्योंकि अप्रैल में एग्जाम भी होना है। चलिए बात करते हैं sanyukt sainya abhyas की। सबसे पहला जो हमारे पास मिलिट्री एक्सरसाइज है वो है कोंकण शक्ति 2021। ये सैन्य अभ्यास किसके किसके बीच में हुआ? तो ये भारत और ब्रिटेन के बीच में हुआ। कौन सा? कोंकण शक्ति। ये काफी इंपॉर्टेंस रखता है एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से ये सैन्य अभ्यास, तो इसको दिमाग में रखिए, बहुत अच्छे से देखिए इस वीडियो को। कोंकण शक्ति 2021 भारत और ब्रिटेन के बीच में हुआ। कहां पे हुआ? तो अरब सागर में ये हुआ। और किसका अभ्यास था, किन सेनाओं के बीच में हुआ? तो नौसेना के बीच में हुआ, यानी कि भारत और ब्रिटेन के नेवी के बीच में ये अरब सागर में ये, अ, sanyukt sainya abhyas हुआ। नेक्स्ट है युद्ध अभ्यास। ये काफी इंपॉर्टेंट है, भारत और अमेरिका के बीच में होता है और ये कौन से मिलिट्री एक्सरसाइज है, लाइक आर्मी की एक्सरसाइज है, ठीक है, आर्मी करती है। ये वाली नौसेना कर रही थी, ये वाली आर्मी की एक्सरसाइज होती है भारत और अमेरिका के बीच। और ये कहाँ पे हुआ है इस बार? तो अलास्का में हुआ है। नेक्स्ट है अजय वॉरियर 2021। ये कहाँ पे हुआ है? तो अजय, अजय वॉरियर जो होता है वो भारत और यूके के बीच में ये एक्सरसाइज होती है। चौबटिया उत्तराखंड में ये हुआ इस बार और ये भी आर्मी का एक्सरसाइज था, ठीक है। नेक्स्ट है मालाबार अभ्यास 2021। मालाबार अभ्यास 2021 की बात करें तो भारत, अमेरिका, जापान और ऑस्ट्रेलिया, इन कंट्रीज के बीच में, इन क्वाड कंट्रीज के बीच में ये हुआ था, ठीक है। मालाबार अभ्यास 2021।
बंगाल की खाड़ी एवं फिलीपींस सागर में ये अभ्यास हुआ। और ये किसके किसका अभ्यास था? तो ये नौसेना का था, यानी कि इन देशों के नेवी के बीच में ये अभ्यास किया गया है, ये एक्सरसाइज किया गया है। बात करते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट है जिमेक्स। जिमेक्स 2021 ये कहाँ पे हुआ है? ये अरब सागर में हुआ है और किनके बीच में हुआ है? तो भारत और जापान के बीच में ये एक्सरसाइज हुआ है और भारत और जापान के नेवी के बीच में ये एक्सरसाइज हुआ है, नौसेना का ये अभ्यास था। बात करें मित्र शक्ति की, तो मित्र शक्ति भारत और श्रीलंका के बीच में होने वाला एक्सरसाइज है। ये अम्पारा में हुआ है जो कि श्रीलंका में है और ये थल सेना का अभ्यास था, यानी कि आर्मी के बीच में अभ्यास हुआ था। किनके आर्मी के बीच में? तो भारत और श्रीलंका के आर्मी के बीच में ये अभ्यास हुआ था। नेक्स्ट है समुद्र शक्ति थर्ड 2021। समुद्र शक्ति थर्ड किसके बीच में हुआ? तो भारत और इंडोनेशिया के बीच में हुआ। और जैसा कि नाम से ही पता चल रहा है, समुद्र शक्ति यानी कि नेवी के बीच में हुआ होगा, तो इंडियन और इंडोनेशियन नेवी का ये संयुक्त अभ्यास था, ठीक है, कंबाइंड एक्सरसाइज थी। सुंडा जल डबरू मध्य में ये हुआ था, ठीक है। उसके बाद जो नेक्स्ट एक्सरसाइज है वो है सूर्य किरण। सूर्य किरण काफी पॉपुलर है जो कि इंडिया और नेपाल के बीच में होता है सूर्य किरण। इस बार जो ये एक्सरसाइज था ये पंद्रहवा एक्सरसाइज था, इससे पहले चौदह ऑलरेडी हो चुके हैं इंडिया और नेपाल के बीच सूर्य किरण। उत्तराखंड के पिथौरागढ़ में ये हुआ और ये आर्मी का संयुक्त अभ्यास था, यानी कि थल सेना का संयुक्त अभ्यास था। नेक्स्ट है ऑसिन डेक्स। तो नाम से ही पता चल रहा है ऑस यानी कि ऑस्ट्रेलिया एंड इन यानी कि इंडिया। तो ऑसिनडेक्स फोर्थ ये चौथा था इस बार का ये संस्करण, ठीक है। इससे पहले तीन बार हो चुका है ऑलरेडी, ये चौथा था। तो ये जो हुआ है ये भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच में हुआ है, ऑस्ट्रेलिया में किया गया और किनका अभ्यास था? तो नेवी का एक्स, नेवी का एक्सरसाइज था, इन, इंडियन और ऑस्ट्रेलियन नेवी का। क्लियर। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, कौन कौन से है उसको देखते हैं। नेक्स्ट है सिम्बेक्स, काफी इंपॉर्टेंट एक्सरसाइज है सिम्बेक्स। सिम्बेक्स ट्वेंटी एट इस बार हुआ। कौन सा हुआ ये कभी कभी रेयर केसेस में पूछ लिए जाते हैं, बट इतना ज़्यादा ये इंपॉर्टेंस नहीं रखता है, तो बस आप एक बार इसको देख लीजिए सरसरी निगाहों से। तो सिम्बेक्स जो हुआ भारत और सिंगापुर के बीच में हुआ, दक्षिण चीन सागर में ये हुआ है और ये किनका अभ्यास था? तो ये भी नौसेना का अभ्यास था, नेवी का एक्सरसाइज था। बात करें जापैड, जापैड की अगर बात करें तो ये बहुराष्ट्रीय अभ्यास था, यानी कि मल्टीनेशनल एक्सरसाइज था। इसमें बहुत सारे देशों ने भाग लिया था। जापैड 2021 में ये रूस के निजनी में हुआ इस बार, और ये वायुसेना का अभ्यास था, यानी कि एयर फोर्सेस का अभ्यास था। अलग अलग देशों के एयर फोर्सेस के बीच में ये जापैड 2021 हुआ है, ठीक है। उसके बाद अगर हम करें साझा भाग्य, तो ये पाकिस्तान, चीन, थाईलैंड और मंगोलिया के आर्मी के बीच में ये अभ्यास हुआ था, जो कि चीन में इस बार हुआ है, ठीक है। पाकिस्तान, चीन, थाईलैंड और मंगोलिया के आर्मी का ये संयुक्त एक्सरसाइज था साझा भाग्य, जो कि चीन में हुआ। उसके बाद है काजिंद, वेरी इंपॉर्टेंट। काजिंद का Kaz for Kazakhstan and Ind for India. तो काजिंद अगर इंग्लिश में लिखे तो कैसे लिखेंगे? के ए Z I N D something like this. Kazind K A Z for Kazakh Kazakhstan और I N D for India. तो भारत और कजाकिस्तान के बीच ये काजिंड हुआ है। प्रशिक्षण नोड आयशा बीबी और कजाकिस्तान, यहाँ पे ये एक्सरसाइज को किया गया। ये थल सेना का अभ्यास था, यानी कि आर्मी के बीच ये एक्सरसाइज किया गया है। कहाँ के आर्मी? भारत और कजाकिस्तान के आर्मी के बीच। नेक्स्ट है जायर अल बहन। जायर अल बहन की बात करें तो ये दूसरा संस्करण था, इससे पहले एक बार हुआ है। जायर अल बहन किसके बीच हुआ है? भारत और कतर के बीच। फारस की खाड़ी में ये एक्सरसाइज हुआ है और ये नौसेना का अभ्यास था, यानी कि नेवी का एक्सरसाइज था। अल मोहद अल हिंदी की बात करें, अल मोहद अल हिंदी ये भारत और सऊदी अरेबिया के बीच संयुक्त अभ्यास था जो कि सऊदी अरब में हुआ है और ये भी नेवी का एक्सरसाइज था। उसके बाद है सी कैट अभ्यास 2021। सी कैट की बात करें तो भारत और अमेरिका के बीच ये हुआ है, सिंगापुर में किया गया, नौसेना का ये भी एक्सरसाइज था। सी कैट भारत और अमेरिका याद रखिएगा। जायद तलवार की बात करें तो जायद तलवार काफी इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखना ही रखना है। जायद तलवार जो हुआ भारत और संयुक्त अरब अमीरात यूएई के बीच हुआ, अबू धाबी तट पर हुआ, ये अबू धाबी के तट पर हुआ और ये भी किसका था? नौसेना का अभ्यास था। कोंकण अभ्यास अगेन यहाँ पे पूछ लिया गया एक बार, ठीक है, तो ये भारत और ब्रिटेन के बीच हुआ, इंग्लैंड के पोर्ट्समाउथ में हुआ है और ये नौसेना का अभ्यास था। उसके बाद हम बात करें कटलैस एक्सप्रेस 2021 की, तो कटलैस एक्सप्रेस जो है ये कहाँ पे हुआ है? ये एक तो बहुराष्ट्रीय अभ्यास था, बहुराष्ट्रीय नेवी के बीच, यानी कि मल्टीनेशनल बहुत सारे कंट्रीज थे उनके नौसेना के बीच का ये एक्सरसाइज था। और ये जो हुआ इसमें भारतीय पोत आईएनएस तलवार ने भाग लिया था, जो भारत का शिप है, कौन? आईएनएस तलवार, उसने भाग लिया था। कहाँ पे? कटलैस एक्सप्रेस 2021 में, इसको याद रखिएगा। नेक्स्ट है कॉर्पैट का thirty six, thirty sixth exercise CORPAT, इससे पहले 35 बार हो चुका था, ये 36वां अभ्यास था। ये जो हुआ है भारत और इंडोनेशिया के बीच हुआ है कॉर्पैट, हिंद महासागर में हुआ है और ये भी नेवी का एक्सरसाइज था, तो याद रखिएगा। नेक्स्ट है टीटीएक्स 2021 त्रिपक्षीय अभ्यास था, इसमें तीन देशों ने भाग लिया था, भारत ने, श्रीलंका ने और मालदीव ने। टीटीएक्स 2021 वर्चुअल टेबल टॉप अभ्यास था ये, ठीक, तो ये वर्चुअली किया गया है। उसके बाद बात करें इंद्र अभ्यास की, तो ये 12वां एडिशन था इंद्र अभ्यास का, और ये जो हुआ है भारत और रूस के बीच में हुआ है, दक्षिण रूस के वोल्गोग्रैड में ये हुआ है, ठीक है, दक्षिण रूस की एक जगह है वोल्गोग्रैड, वहां पे हुआ है। थल सेना का ये अभ्यास था, यानी कि आर्मी का एक्सरसाइज था। सी ब्रिज की बात करें तो ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। सी ब्रिज ये नाटो जो है ना, नाटो उसके सदस्य देश जो है, मेंबर कंट्रीज, उनके बीच में होता है। काला सागर में हुआ इस पर और ब्लैक सी में, और ये, ये भी नेवी का एक्सरसाइज था। आगे बढ़ते हैं।
उसके बाद है इन यूनेफर अभ्यास, इन यूनेफर अभ्यास तो कहाँ कहाँ पे हुआ? एक तो इंडिया और यूएन यूरोपीय संघ के बीच ये हुआ, अदन की खाड़ी में ये हुआ है एक्सरसाइज और ये भी नेवी का एक्सरसाइज था, ठीक है। उसके बाद बात करें तो एफ ओ I P अभ्यास ये भारत और जापान के बीच में हुआ, हिंद महासागर में हुआ और ये भी नेवी का एक्सरसाइज था। बात करें वरुणा 2021, तो वरुणा किनके बीच में हुआ? भारत और फ्रांस के बीच में। एक्चुअली वरुण नाम है इसका, वरुण, और भारत और फ्रांस के बीच में और क्या होता है? देखिए वरुण तो नौसेना का अभ्यास है जो कि भारत और फ्रांस के बीच में होता है। भारत और फ्रांस के बीच में होने वाला जो एयरफोर्स का एक्सरसाइज है ना, उसको कहते हैं गरुड़। क्लियर है? तो याद रखिएगा। और तो वरुण किसके बीच हुआ? भारत और फ्रांस के बीच अरब सागर में हुआ है और नौसेना यानी कि नेवी के बीच में हुआ है, इन देशों के नेवी के बीच में। डेजर्ट फ्लैग की बात करें, डेजर्ट फ्लैग सिक्स्थ एडिशन इसका, तो बहुपक्षीय देशों के बीच में हुआ है, बहुत सारी कंट्रीज ने भाग लिया। अल डफरा एयरबेस यूएई में यह हुआ है डेजर्ट फ्लैग, और ये किसका था? तो डेजर्ट फ्लैग था एयरफोर्स का संयुक्त अभ्यास। बात करें सैन्य अभ्यास खंजर की, तो खंजर जो हुआ है भारत और किर्गिस्तान के बीच में हुआ है, बिश्केक में हुआ है जो कि किर्गिस्तान की राजधानी है, और ये आर्मी का एक्सरसाइज था। किन के आर्मी? भारत और किर्गिस्तान के आर्मी का ये संयुक्त अभ्यास था, यानी कि combined military exercise थी। बात करें ला पीरोज की, तो ला पीरोज काफी इंपॉर्टेंट है। ला पीरोज हुआ है फ्रांस और क्वाड देशों के बीच में। क्वाड देश क्या क्या है? भारत, जापान, ऑस्ट्रेलिया और ठीक है, जो अभी हमने थोड़ी देर पहले पढ़ा, अमेरिका। तो ये क्वाड कंट्रीज है, इनके बीच में ये हुआ है। भारत कहाँ पे हुआ है? तो बंगाल की खाड़ी में हुआ है, और ये नौसेना का अभ्यास था ला पिरोज। उसके बाद बात करें शांति ओग्रो सेना, तो नाम से ही पता चल रहा है बांग्लादेश इसमें जरूर होगा, ओग्रो सेना, ठीक। तो शांतिर ओग्रो सेना जो हुआ है भारत, भूटान, श्रीलंका और बांग्लादेश के बीच में हुआ है, और ये बांग्लादेश में किया गया थल सेना का अभ्यास था, यानी कि आर्मी का एक्सरसाइज था। सी विजिल की बात करें तो सी विजिल भी काफी इंपॉर्टेंट है। सी विजिल जो हुआ है ये नौसेना, कोस्ट गार्ड और समुद्री एजेंसियों के बीच में हुआ है। तो नेवी, एक तो नेवी ने इसमें भाग लिया, कोस्ट गार्ड ने भाग लिया और समुद्री जितनी भी एजेंसियां हैं उन्होंने भाग लिया। और ये तेरह तटवर्ती राज्य और केंद्र शासित प्रदेश जो है उन उन वहां पे हुआ है। बात करें वज्र प्रहार प्रहार की, तो वज्र प्रहार होता है भारत और अमेरिका के बीच में। हिमाचल प्रदेश के बकलोह में ये हुआ है और ये आर्मी का एक्सरसाइज था भारत और अमेरिका के, ठीक है। बात करें डस्टलिक के सेकंड एडिशन की, तो डस्टलिक जो हुआ है भारत और उज्बेकिस्तान के बीच हुआ है, उत्तराखंड के रानीखेत में ये हुआ, थल सेना का ये अभ्यास था, यानी कि आर्मी का एक्सरसाइज था। बात करें पैसेक्स की, तो पैसेक्स हुआ है भारत और अमेरिका के बीच में, हिंद महासागर में हुआ है और नौसेना का ये एक्सरसाइज था, यानी कि नेवी का एक्सरसाइज था। एक और इंपॉर्टेंट अभ्यास है यहाँ पे ट्रॉपेक्स। ट्रॉपेक्स हुआ है भारत की तीन सेनाओं के बीच, भारत की तीन सेना यानी कि आर्मी, उसके बाद नेवी और एयरफोर्स, तो इनके बीच में ये हुआ है और ये हिंद महासागर में किया गया। ट्रॉपेक्स वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, इसको याद रखिएगा। बात करें युद्धाभ्यास की, युद्धाभ्यास भारत और अमेरिका के बीच में हुआ, राजस्थान के महाजन फील्ड फायरिंग रेंज पे हुआ है, ये जगह भी याद रखना है और ये आर्मी का एक्सरसाइज था। ठीक है, फिर से एक बार पढ़ लेते हैं। युद्धाभ्यास भारत और अमेरिका के बीच राजस्थान के महाजन फील्ड फायरिंग रेंज में और ये आर्मी का एक्सरसाइज था। क्लियर है, आगे बढ़ते हैं, कुछ और है हमारे सामने उसको पढ़ लेते हैं। उसके बाद है एमफेक्स 2021। एमफेक्स जो हुआ है ये हुआ है भारत के तीन सेनाओं के बीच। तो कौन कौन सा, एक तो आ, ये ट्रॉपिक्स हुआ था भारत की तीनों सेनाओं के बीच और उसके बाद एक एमफेक्स भी हुआ है तीनों सेनाओं के बीच। ये भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, मार्क करिए इसको। भारत के तीन सेनाओं के बीच हुआ है, अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में हुआ है। ठीक है, कवच अभ्यास की बात करें तो कवच एक्सरसाइज भारत और sanyukt sainya abhyas, भारत का sanyukt sainya abhyas है, यानी कि इंडियन जितने भी मिलिट्री है उनके बीच में ये हुआ है। अगेन कवच अंडमान और सागर, अंडमान सागर और बंगाल की खाड़ी में हुआ। डेजर्ट नाइट एक इंपॉर्टेंट बनता है, ये हुआ है भारत और फ्रांस के बीच में। वायुसेना का एक्सरसाइज था, यानी कि इंडियन एयरफोर्स का, sorry Indian air force and France का एयरफोर्स, इनके बीच में हुआ, जोधपुर में हुआ, राजस्थान में। पासेक्स 2020 की बात करें तो ये भारत और रूस के बीच में हुआ, 2020 वाला भी, क्योंकि पासेक्स भारत और रूस के बीच में ही होता है। पूर्वी हिंद महासागर के क्षेत्र में हुआ है ये, और ये नेवी का संयुक्त एक्सरसाइज था। ठीक है, उसके बाद अब बात करें तो क्वाड देश में क्या क्या आते हैं, जैसा मैंने अभी थोड़ी देर पहले बताया, अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, भारत और जापान आते हैं क्वाड कंट्रीज। और ये याद रखिएगा क्योंकि अभी कुछ दिनों पहले ही बिहार एसआई का पेपर हुआ था, बिहार एसआई के पेपर में ये पूछा गया था कि क्वाड कंट्रीज में कौन कौन से देश शामिल है, तो उसमें अमेरिका है, ऑस्ट्रेलिया है, भारत है और जापान है। तो क्या पता किसी भी एग्जाम में आपसे ये पूछते क्वाड कंट्रीज में कौन कौन से देश आते हैं। क्लियर है, तो उम्मीद करता हूँ आपको ये समझ में आया होगा वीडियो, और वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर करेंगे, कमेंट करके बताएंगे और शेयर कर ही दीजिए। हर वीडियो में बोलना पड़ता है आप लोगों से, आप लोग खुद नहीं करते हैं तो ये आ, थोड़ा बुरा लगता है कि बार बार बोलना पड़ता है। बिना बोले ही आपको कर देना चाहिए, ज़्यादा कुछ तो हम आपसे मांगते नहीं है, बस एक शेयर ही मांगते हैं। और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। साथ ही साथ मैंने जो bpsc और सीडीपीओ के लिए कोर्स बताया उसमें जल्दी से जल्दी आप इनरोल कर लीजिए अगर आपने अभी तक नहीं किया है तो। साथ ही साथ कुछ और भी हमारे इंडिविजुअली कोर्स चल रहे हैं, जैसे क्राउन जीके से का, क्राउन ऑब्जेक्टिव का, Lucent objective plus objective का, साथ ही साथ Rakesh yadav जी GS का। तो ये अगर आपको इंडिविजुअल कोर्स लेना है तो आप ले सकते हैं। हमारे जो नंबर है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा, वहाँ पे आप हमें मैसेज या कॉल कर सकते हैं। साथ ही साथ telegram का लिंक आपको मिल जाएगा और WhatsApp ग्रुप का लिंक मिल जाएगा, आप हमें वहाँ पे ज्वाइन कर सकते हैं इन ग्रुप्स को। ठीक है, तो उम्मीद करता हूँ ओवरऑल सेशन बढ़िया लगा होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then bye bye and take care.